हेलो दोस्तों आप सब्सक्राइब करता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब लृध गयर तो सबसे पहले यहाँ पर हमारा फ़ण देखने को मिलता है जिस पर मेना इलेटिंग फिचर्स में इसको अल्रडे मैं बता दिया गया इसके अंदर देखते हैं हमें क्या देखने को मिलते हैं तो यहां पर गईस हमें मिलता है एक चारजर जो की 33 वाट का देखने को मिलता है यह काफी क्यूट सा है मतलब बढ़ा चारजर नहीं यह तो सही यह इसकी मतलब बील्ड क्वालिटी भी सही लगे यहां पर देखेंगे आपको टैप सी के अब देखने को मिल जाता है यहां पर आते हैं अपने फोन की तरफ तो कैसी एफोन देख सकते हैं काफी मस्त एंड काफी ब्यूटिफूल गई यहां पर कला रहे यह एंड काफी पतला आइफोन ना भारी है ना ज्यादा हलका है मतलब मीडियम में हैं इंड साइज भी सही है यहां पर एड़ फोन जैक टाइप सी चार्जिंग यूज कर सकते हैं इंड के इस पीछे देखेंगे काफी आपको मस्त एक्ट्रेक्टिव डिजाइन देखने को मिलता हैं काफी पतला सा फोन है तो यूज करने में काफी मुझे सही लगा गाइस यहां पर काफी अच्छा एक्स्प्रेंस दे रहा है एंड कोई भी फिंगर के निसान बैक पैनल पर नहीं आते हैं एंड कि यहां पर स्कीन प्रोटेक्टर अल्रेडी अप्लाइड है तो यह भी कैस मुझे काफी सही यहां पर यूज करने पर काफी धीला सा कवर महसूस होता है तो कवर पर थोड़ा और बहतर इनको वर्क करना चाहिए था फिंगर पिं असके साथ है मुलेट में आता है तो कि यह काफी सही लगा मुझे यहां पर आपको नया टोगल मतलब एक सुस्टेन वर्चन देखने को मिल जाता है उसके फीचर्स भी मतलब काफी सही देखने को मिलते हैं उस पर भी एक वीडो चल दी आएगी फ्रिफार टेस्ट भी वैस तो यहां पर कोई यह सुनने यह इस से रिलेटेट गई तो यह भी काफी सही है और मतलब देखें तो सही चल रहे है सिक्टियर्स के साथ यहां पर चलता है हम सिंपली अबाउट फोन में यहां पर आप सभी चीज़े देख सकते हैं एक सटेन वर्जिन फोर्जिन फोर्जि लिखी हुए तो आप इजी लिए यहां पर आकर देख सकते हैं और यहां पर वीडियो की बात करें तो किस यहां पर आपको एमोलेट डिस्प्ले देखने मिल तो यहां पर कलर सचुरेशन मतलब मुझे थोड़ा ज्यादा ही लगा बागी के यहां पर सांड क्वालिटी सु के बात करते हैं कैमरा के बारे में कैमरा में तो यहां पर उलकलका में जो भी डिटेल आये हैं काफी कमाल की देखने को मिल जहते बीदावट 50 मिशल है यह तो शांपनेस बैक कैमरा से कफी सखिस हैं निए एक उन लाइए और लाइट कांट्रोल मैं करूंगा कि इसमें और यह उतना अच्छा से लाइट को नहीं कर पाता है यहां पर भी देख सकते हैं आप कलर को थोड़ा ज्यादा बूश्ट करता है बट ठीक लगता है यहां पर कोई दिक्कत मुझे नहीं लगी बस लाइट कंट्रॉल कर ले तो गई काफी ज्यादा सही हो जागा यहां पर फ्रॉंट की बात करते हैं तो इस यहां पर फ्रॉंट में शिक्रिमा पिक्सल के हिसाब समय कहूं तो कहीं से पोट्रेट ठीक ठागा जाता है बट पिक्चर की जो सार्पने से वह अच्छी देखने को मुझे नहीं लगी लाइट तो अब करने के करना इनका जरूरी है बहुत अब परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो फिरिफायर को पर्फरॉंट करते हैं यहां पेज मिलता है में में अच्छा प्रोसेसर यहां पर इंफिनिक्स नोट 11 में मतलब यह दिया है और होट 11 जो आपको सामने दिख रहा है उसम Gverin Max 8 सभी विडियोस आपको जल्दी देखने को मिल जाएंगी तो उसके लिए ग्यास आपको बस कुछ नहीं करना वीडियो को लाइक की चैनल को सबस्क्राइब करकर वेट किजिए गई सारी वीडियो से आपको देखने को मिल जाएंगी करके एंड कॉम्पेर भी आएगा यहाँ पे इन्फनिक्स होड 11 से नार्जो थर्टी से रियल मेट फाइब इसे इन सभी फॉन से भी कॉम्पेर आएगी अंड माइक्रो मैक्सी नोट टू भी देखिए ज कर देखिए अभी मैं कहुंझ जितना भी यूज किया तो गईसी यहां पे कोई भी मुझे इसुत देखने को नहीं मिलता है परफॉर्मेंस में गाफी सही वर्क कर लेता है रिकॉर्डिंग के भी सांत में अच्छा पाइप करता है तो लाइक बिल्कुली देखने को नहीं म वह वह 12,000 के साथे 12,000 के रेंज में सभी फोन्स को किल कर दिया है वहां पे जी 95 प्रोसिसर देखने को मिलता है जोगी काफी पावर फूल हो जाता है जी 88 से तो उसको आप देख सकते हैं एक बार लेकिन वहाँ पर भी अपडेट नहीं मिलता है तो आप अपना देख सकते हैं इस फोन का टेस्ट आपको सारी देखने को मिल जाएगी तो दोस्त फिलाल वीडियो में इतना ही उम्मीद है आप अच्छी लगी होगी जरूर से वीडियो क में तब तक के लिए दोस्त बाए बाए